तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Education India चैनल पर। देखिए, पाकिस्तान के लिए बुरी खबर है क्योंकि कड़ा आदेश आया है यहाँ पर मोदी सरकार का और मोदी ने पाक पर हमला बोलने का आदेश दे दिया है। सैनिकों को मिला आदेश और अब उनकी टुकड़ी करेगी सर्जिकल स्ट्राइक। दोस्तों, सैनिकों के काफिले पर कल रात एक बहुत ही बड़ा हमला हुआ और इस हमले में चौवालीस जवान भारत देश के शहीद हो चुके हैं। ये भारत देश के लिए काफ़ी बड़ा शोक की बात है कि हमारे भारत देश में इतना बड़ा हमला और छोटा सा जो यहाँ पे देश है कहा जा सकने वाला एक भारत का हिस्सा, उसी ने भारत पर यहाँ पर आक्रमण किया है, तो ये बहुत ही बुरी बात है। इसी को लेकर जब मोदी ने बताया कि ये पाक की बहुत ही बड़ी गलती है और इसको अब नहीं बर्दाश्त किया जाएगा, उन्होंने कहा है कि जब तक तो इतना देर तो सही था, कुछ नहीं, वो कुछ कर नहीं रहे थे तो चलेगा, लेकिन अब बहुत उग गया। अब उन्होंने कहा है कि सर्जिकल स्ट्राइक होगी और पाक को हम नहीं छोड़ेंगे। दोस्तों, संपूर्ण रिपोर्ट के अनुसार बताऊंगा कि किस प्रकार सैनिकों को आदेश दिया गया हमला बोलने के लिए पाकिस्तान पर। दोस्तों, पाकिस्तान के लिए बुरी खबर है और जहां तक मैं बात कर लूं तो पहले से ही कल से ही नारे लग रहे थे कि भारत जिंदाबाद है और पाकिस्तान मुर्दाबाद है। पाकिस्तान मुर्दाबाद रहेगा और पाकिस्तान जो है हर वक्त यही रहेगा। पाकिस्तान की स्थिति वैसी ही रहेगी जो पहले थी, यानी कि एक तरह से कहें तो भारत का गुलाम रहेगा। दोस्तों, देखते हैं एक रिपोर्ट के अनुसार जो कि यहाँ पे सच करती हैं बातें कि भारत कितना बड़ा है यहाँ पे देश और कितना शक्तिशाली देश है और पाकिस्तान के लिए एक तरह से कहें तो जवाब दिया गया है पाकिस्तान की सरकार को, जो कि इस हमले को लेकर दोस्तों यहाँ पर आया है। पुलवामा में टेरर अटैक होने से काफी भारी मात्रा यानी कि चौवालीस जवान शहीद हुए और आतंक के आकाओं को पीएम मोदी का कड़ा संदेश पहुंचा। बहुत बड़ी गलती की है, इसकी कीमत आपको चुकानी होगी, भारी कीमत इसकी चुकानी होगी अब पाकिस्तान को। पुलवामा में CRPF के हमले हुए, CRPF पर हमले के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आतंकवादियों और उनके आकाओं को कड़ा संदेश दे दिया है। उन्होंने कहा है कि उनकी बहुत ही बड़ी गलती है कि उन्होंने हमला किया और भारत सरकार पर एक तरह से कहें तो कड़ी चुनौती दे डाली है। अब जो है भारत सरकार यानी कि जो मोदी सरकार है नहीं छोड़ेगी इस तरह जो है कहे तो पाकिस्तान को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को आतंकियों के सरपरस्तों को कड़ा संदेश दे दिया है और पीएम ने कहा है कि पुलवामा में सुरक्षा बलों को निशाना बनाकर आतंकवादियों और उनके सरपरस्तों ने बहुत बड़ी गलती की है। उन्होंने कहा है कि आतंकवादियों के आकाओं को उसकी बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी और पीएम मोदी ने यह बयान वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाने के मौके पर कह डाली।
पीएम ने कहा कि पुलवामा हमले के बाद सैनिकों को पूरी तरह स्वतंत्रता दे दी गई है, हमें सुरक्षा बलों पर पूरा भरोसा है। दोस्तों सैनिकों को दिया है कड़ा आदेश कि आप चाहे कुछ भी करें, चाहे पाकिस्तान को मारे या पीटे, कुछ भी करे, लेकिन हमें उन शहीदों की जो याद आती है, उन शहीदों का जो उन्होंने हमारे लिए बलिदान दिया, उस शहीदों की कीमत आपको चुकानी है, यानी कि पाकिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक करनी है एक बार फिर से। और अब की बार सर्जिकल स्ट्राइक बहुत ही बड़ी होनी चाहिए, जिसमें बहुत ज़्यादा आतंकवादी मारे जाने चाहिए। आतंकवादियों को कुचलने में हमारी लड़ाई और तेज हो जाएगी अब। और मैं आतंकी संगठनों को और उनके सरपरस्तों को कहना चाहता हूं कि वे बहुत ही बड़ी गलती कर चुके हैं और इसका भुगतना अब उनको पड़ेगा। इसकी भारी कीमत अब उन्हें भुगतान करनी पड़ेगी, इसकी बहुत बड़ी कीमत अब उन्हें चुकानी पड़ेगी। और मैं देश को भरोसा देता हूं कि इस हमले के पीछे जो ताकतें और गुनाहगार है, मैं उन्हें नहीं छोड़ूंगा, उन्हें कड़ी से कड़ी सजा दूंगा और उन्हें फांसी तक ले जाऊंगा। और दोस्तों पीएम नरेंद्र मोदी की तरफ से आई है बड़ी बातें। यहाँ पर शुक्रवार को आतंकवादियों के सरपरस्तों को दिया कड़ा जवाब, कड़ा संदेश दिया और कहा है कि मैं नहीं छोड़ूंगा अब उनको। दोस्तों इससे पहले भी उन्होंने कहा था कि अब उनको लेगा कड़ा जवाब। और दोस्तों गृह मंत्री ने भी यही बात कर डाली है, जो कि राजनाथ सिंह है, उन्होंने कहा है कि मोदी सरकार ने बिल्कुल सही कहा, मोदी जी ने कहा है कि नहीं छोड़ेंगे और हमने जो है एक तरह से कह दिया है सैनिकों को कि आप जो भी कुछ करें लेकिन बड़ा काम करें जिससे पाकिस्तान हिल जाए, यानी कि पाकिस्तान के कानों तक आवाज जाए कि कुछ ना कुछ हुआ है उसके देश में। बड़ा आतंकवादी उसने जो हमला किया है भारत पर, वह हमला उससे अब भुगतना पड़ेगा। दोस्तों यही बात थी, सारी की रिपोर्ट दी आप सबके लिए। और दोस्तों यही आगे ही मैं अपडेट देता रहूंगा, इसलिए चैनल को कर दे सब्सक्राइब और सत सत नमन करते हैं हम उन सभी देशवासियों को। इसलिए दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम आपको रिपोर्ट दे रहे हैं यही। और दोस्तों भारत माता की जय जरूर बोलिए, क्योंकि वह जवान शहीद हुए हैं कल जो चौवालीस जने, उनके लिए सवाद जवान के लिए जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम तो आप भी जरूर बोलिएगा। एक बार फिर से आपको कह देता हूं कि बोलिए जरूर जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।